हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं जो स्टूडेंट Kanpur University से हैं तो उनके लिए मोस्ट important question है और सभी को लिए यार इतना प्यार देने के लिए लव you सभी को दिल से, ठीक है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ BSc 3rd year वालों के लिए जूलॉजी का 2nd paper है जो 2021 में आने वाले क्वेश्चन है। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस ला सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, अपने दोस्तों तक पहुंचा दीजिए। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको यहां से कुछ और याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको कोई फेल करने वाला पैदा नहीं है इन क्वेश्चनों को यदि आप याद कर लेते हैं तो, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए और अपने दोस्तों तक पहुँचाइए, एक्स हो या फिर सुपर एक्स हो, सबको पहुँचा दीजिए, समझ रहे हो। हाँ, पड़ोसी को भी पहुंचा दीजिए, शेयर कर दीजिए पड़ोसी के व्हाट्सएप पे, टेक्स्ट मैसेज द्वारा भी लिंक शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। इस क्वेश्चन को देखो क्या बोला गया है। पहला क्वेश्चन आप टिक लगाएंगे अपने बुक में, नोट्स में, गेस पेपर में, यदि नहीं है तो नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है। यहाँ बोला गया है पुनर्योजित डीएनए टेक्नोलॉजी, जिसे हम डीएनए टेक्नोलॉजी या फिर रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी बोलते हैं। पुनर्योजित जो पुनर्योजित डीएनए तकनीकी होती है, इसके लिए हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी बोलते हैं। देख सकते हैं ये एक ही है, सेम ही क्वेश्चन है। और इसका विकास कैसे हुआ, इसका योगदान क्या है, आपको ये याद करना है। ये जो पूरा क्वेश्चन आप देख रहे हैं ये एक क्वेश्चन है, ठीक है, जिसे हम इस प्रकार से भी आपसे पूछ सकता है, लेकिन इंग्लिश में जो क्वेश्चन लिखा होगा वो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के बारे में होगा, इसका विकास, इसका योगदान क्या रहा है वो आपसे पूछेगा, तो आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको याद करना है ट्रांसजेनिक जंतुओं का वर्गीकरण, ये आप याद कर लेना है, उसके महत्व क्या है ये आप याद करेंगे। और साथ ही साथ जीन जो क्लोनिंग होता है, जीन क्लोनिंग जिसे बोलते हैं, उसको आप याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। जीन क्लोनिंग किसे बोला जाता है, किस इसकी परिभाषा को आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अनुवंशिक यांत्रिकी। अनुवंशिक यांत्रिकी पर निबंध आपको लिखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में वैक्सीन क्या होती है और वैक्सीन के टाइप क्या होते हैं, इसको याद करेंगे, 2021 के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप याद करेंगे जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा ऊर्जा के संकट से निपटारा कैसे करें, ये आप याद करना है। ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट है 2021 के एग्जाम के लिए, इसको आप याद करेंगे, अच्छे तरीके से याद कर लीजिए, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जितने मैं आपको बता रहा हूँ ये क्वेश्चन अपने बुक में, नोट्स में, गेस पेपर में टिक कर लेना है कि देखिए ये जो मैंने बोला है कि जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा ऊर्जा के संकट से निपटारा कैसे करें, तो ये आपको बताना है कैसे कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रोग प्रतिरोधक जो क्षमता होती है वो कितने प्रकार की होती है और साथ ही साथ प्रतिरोधक शक्ति होती क्या है, इसे कहते कैसे क्या है, प्रतिरोधक शक्ति होती क्या है। जैसे हम रोग से लड़ने के लिए जो शक्ति प्राप्त होती है, जो क्षमता प्राप्त होती है, वो तो आपको पता है प्रतिरोधक क्षमता होती है रोग से लड़ने के लिए, लेकिन रोग जो कह सकते हैं जो प्रतिरोधक क्षमता शक्ति होती क्या है उसके बारे में आप थोड़ी जानकारी ले लीजिए, अपने बुक नोट्स को उठाइए, उसको पढ़िए, थोड़ा सा याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपसे, इस क्वेश्चन पे आप टिक लगाएंगे अपने बुक में।
वो पूछा जाता है, आप जानते हैं क्रोमेटोग्राफी क्या होता है, तो इसको आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ प्रवाहित करने वाले कारक किसको आप कहेंगे, इस सिद्धांत को, ये सिद्धांत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इलेक्ट्रोफोरेसिस का सिद्धांत आपको देख लेना है, इस मोस्ट इंपॉर्टेंट है, थ्योरी ऑफ इलेक्ट्रोफोरेसिस। इसके और साथ इस, इस सिद्धांत को प्रवाहित करने वाले कौन कौन से कारक है वो आपको याद करना है। सह संबंध किसे कहते हैं ये आप याद करना है। प्रियकता किसे कहते हैं ये आपको तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बॉटनी में भी पूछा जाता है, ठीक है। ब्रियोलॉजी के होती कहते हैं, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको पूछा जाता है, ये आप याद करिए प्रयोग, प्रयोक्ता होती क्या है, ठीक है, हाँ जिसे प्रोबेबिलिटी बोलते हैं, ठीक है, इस बात को याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, यहाँ बोला जा रहा है मानक विचलन, तो मानक विचलन को हम एसडी के नाम से बोलते हैं, तो, तो इस क्वेश्चन को आप देख लीजिए, ठीक है। उसके बाद में स्पेक्ट्रो, आप जानते हैं स्पेक्ट्रो जो देखिए स्पेक्ट्रोफोटोमीटर जैसे बोला जाता है, स्पेक्ट्रोफोटोमीटर, स्पेक्ट्रोफोटोमीटर देखिए, ठीक है, स्पेक्ट्रोफोटोमीटर को आपके बारे में याद कर लेना है, ये क्या होता है, इसकी क्या मतलब कार्य क्या होता है वो सबको, मध्य विचलन किसे कहते हैं ये आपको याद कर लेना है। और साथ ही साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है जीनोम प्रोजेक्ट क्या होता है, ठीक है, जीनोम जो प्रोजेक्ट होता है उसके बारे में भी आपको याद कर लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है जीनोम प्रोजेक्ट के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, इस क्वेश्चन को देखिए, यह है प्लाज्मिक वेक्टर के रूप में, देखिए प्लाज्मिक जो वेक्टर के रूप में काम करते हैं उसको आप याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बनता है कि पॉलीमरेज श्रृंखला और अभिक्रियाओं के बारे में, इस क्वेश्चन को आप याद कर लीजिए, जिसे हम पीसीआर के नाम से जानते हैं, पॉली जो पॉलीमरेज कहते हैं ना, पॉली पॉलीमरेज जो श्रृंखला होती है उसकी अभिक्रियाओं के बारे में, रिएक्शन के बारे में आपको देख लेना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछता है कि डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या होती है, डीएनए फिंगरप्रिंट जो मिलते हैं उसके बारे में फ्रेंड, उसके बारे में आपको बात कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपको टिक लगाएंगे, जीन बैंक क्या होती है। जीन बैंक को हम एक और किसी नाम से जानते हैं, जैसे कहते हैं जीन लाइब्रेरी के नाम से जाना जाता है, ठीक है, तो जीनिक लाइब्रेरी के नाम से जाना जाता है जीन बैंक को ही, तो इसके बारे में आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन को हम देखिए, देखिए हिस्टोग्राम क्या होता है, आप देखिए हिस्टोग्राम के बारे में याद कर लीजिए। एंटीजन और एंटीबॉडी क्रिया क्या होती है, इसको आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है सेरोलॉजी, सेरोलॉजी क्या होती है, सेरोलॉजी के बारे में आप थोड़ा सा शॉर्ट में देख लीजिए, शॉर्ट में देखने को मिलेगा, ठीक है। सर्दन ब्लंटिंग क्या होता है इसको भी आप देखेंगे, ब्लंटिंग के बारे में, सर्दन ब्लंटिंग क्या होती है इसको आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा फेमस होती है जैसे हाइब्रो हाइब्रिडोमा तकनीकी कहते हैं, हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजी बोलते हैं, इसको आप याद कर लीजिए क्या होती है। मैंने अभी बताया था आपको एस डी एस और पी ए जी, ठीक है, पी ए जी ई क्या होता है इसके बारे में आप थोड़ा सा याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जिसे कहते हैं सेफ, जिसे सेफोडेक्स बोला जाता है, सेफोडेक्स क्या होता है इसके बारे में आप याद करेंगे, सेफोडेक्स के बारे में, और आंकड़ों का संग्रहण और संक्षेपण के बारे में याद करेंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। और पेज इलेक्ट्रो जो फोरेसिस है, मैंने ऊपर अभी बताया था आपको इलेक्ट्रोफोरेसिस, ये देखिए इसके बारे में भी मैंने बताया था, इलेक्ट्रोफोरेसिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये ऊपर मैंने शायद बताया था अभी आपको, ये देखिए इलेक्ट्रोफोरेसिस का सिद्धांत, इसी सिद्धांत के थ्रू आपको यहाँ पूछा जाता है, पेपर इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या होती है वो आपको पूछ लेता है, ठीक है। फेज कंट्रोल जो माइक्रोसॉफ्ट होती है उसका उपयोग कैसे किया जाता है, इसको ये फेज वाला इसको भी देख लीजिए, ठीक है। फेज जो कंट्रोल जो माइक्रोसॉफ्ट होती है उसका यूज कैसे किया जाता है, आप देख सकते हैं। ये क्वेश्चन यदि आपके बुक में है तो कर लीजिए, यदि नहीं है तो इसको छोड़ देना, लेकिन इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो यही थे 2021 में आने वाले क्वेश्चन। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस ला सकते हैं। तो आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। मैं बहुत ही जल्दी इसके थर्ड पेपर को आपके देखिए, नहीं सॉरी एक मिनट और रुकिए, अभी इस पर कुछ क्वेश्चन नहीं, बस यही क्वेश्चन थे। उसके बाद में मैं आपको थर्ड पेपर के बारे में इसको बहुत जल्दी आपके सामने पेश करूंगा, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करेंगे और BSc paper hacker YouTube channel link description box में दे रखा है, उसको फटाक से चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। Thank you so much, love you सभी के लिए इतना प्यार देने के लिए, ठीक है, और शेयर जरूर कर देना है।